तो ये व्हाट्सअप गाइज, क्या हालचाल। तो यार आज की में आपको परमानेंट लॉन्चर एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब कि जो एप्लीकेशन मैं आपको बताऊंगा ना, इसमें से आप किसी भी एप्लीकेशन को परमानेंट यूज कर सकते हो अपने मोबाइल की home screen पर। अब वीडियो में कोई भी नहीं बताता भाई परमानेंट यूज करना, कोई भी नहीं बताता वीडियो में, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। तो यार इसके लिए भाई एक लाइक तो बनता है, तो यार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और एक रिक्वेस्ट है भाई, अगर Instagram पर फॉलो नहीं किया तो यार जाके फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे ना तब जाके फॉलो करना, वीडियो पूरा देखो, अच्छा लगे तब जाके फॉलो करना। और उसका यूजर नेम है गरीब लौंडा वन, प्लीज़ फॉलो कर लेना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड चलिए फर्स्ट एप्लीकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो यार फर्स्ट एप्लीकेशन का नाम है ए पी फिफ्टीन। अब ए पी फिफ्टीन को आप डाउनलोड करके ओपन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अब इसको जैसे ही ओपन करो कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। देखिए पहले आपका जो मोबाइल था ना, देखिए सभी एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो रहा है ना, लेकिन इसको जैसे ही आप ओपन करोगे तो देखो सभी एप्लीकेशन ना इस तरह का शो हो जाएगा। यहाँ पर देखो क्रोम ब्राउजर भी है और यहाँ पर देखो फेसबुक भी है, Instagram, मैसेज, फेसबुक सेटिंग, सभी एप्लीकेशन आपको कुछ इस तरह का दिखने वाला है। यहीं से आप किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करना चाहो तो ईजिली यहीं से आप किसी भी एप्लीकेशन को ओपन भी कर सकते हो। देखो मैं व्हाट्सएप पे क्लिक किया, व्हाट्सएप ओपन हो गया। और देखो मैं home screen से कट किया, देखो एप्लीकेशन कट हो गया, डायरेक्ट पूरा का पूरा कट हो गया। देखो अभी ऐसा है ना, और home screen देखो इधर कट कर रहा हूँ होम बटन से, मतलब बैक बटन से कट कर रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा। होम बटन पे क्लिक किया, देखो ये कट हो गया। तो मैं इसको परमानेंट यूज करना सिखाऊंगा कि आप होम बटन से कट करो चाहे जहां से कट करो, कट ही नहीं होगा, आप इसको परमानेंट यूज कर पाओगे। तो फ्रेंड्स इसका मैं कुछ सेटिंग बता देता हूं आपको। देखिए home screen पर थोड़ी देर टच करके रखना पड़ेगा और आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। आपको देखिए प्रीफरेंस का ऑप्शन मिल जाता है, प्रीफरेंस पे क्लिक कर लीजिए। आपको यहाँ कलर का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ जो कलर आपको पसंद आता है वो कलर आप यहाँ पे चूज कर लो। फिर से मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखिए मैं प्रीफरेंस पे फिर से चलता हूँ और यहाँ पे देखो आपको साइज का ऑप्शन मिल जाता है, font style का मिल जाता है, अनेबल शेडो, मतलब यहाँ आपको बहुत सारा सेटिंग मिल जाता है। आप यहाँ चाहो तो बैकग्राउंड में अपना फोटो भी ऐड कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। तो ये तो हो गया। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको परमानेंट कैसे यूज करेंगे। तो यार इसके लिए ना आपको सेटिंग ओपन करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ देख लेता हूँ यहाँ पे सेटिंग कहाँ पे है ना, तो देखो ये रहा सेटिंग। मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ, वो सेटिंग पे चलता हूँ अपने मोबाइल की सेटिंग पर। अब फ्रेंड्स आप अपने मोबाइल की सेटिंग पर जब जाएंगे ना तो यहाँ पर आपको देखिए ढूंढना पड़ेगा डिफ़ॉल्ट ऐप। डिफ़ॉल्ट ऐप के नाम से एक सेटिंग होता है, अगर नहीं मिलता है ना तो आपको सर्च पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ सर्च कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, देखिए डिफ़ॉल्ट, यहाँ देखिए मैं डिफ़ॉल्ट सिर्फ लिखा हूँ तो यहाँ पे देखिए आ गया डिफ़ॉल्ट ऐप। अब डिफ़ॉल्ट ऐप पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा home screen का, तो home screen पर क्लिक करो और यहाँ पर आपका होगा देखिए ये वाला होगा सिस्टम लॉन्चर। तो आपको यहाँ पर नीचे ना देखिए मेरा पाँच एप्लीकेशन हो रहा है ना, फाइव लॉन्चर मैं डाउनलोड किया हूँ, तो आपके आपके फ़ोन में ये वाला एप्लीकेशन मिल जाएगा ए पी लॉन्चर फिफ्टीन। जब आप डाउनलोड कर लोगे तो यहाँ पर शो हो जाएगा, उस पर क्लिक कर लो। और उसका फ्रेंड्स आपको नीचे का ऑप्शन मिल जाएगा change home screen. Change home screen पर क्लिक करोगे देखो ये परमानेंट यूज हो गया। अब यहीं से मैं मतलब देखो मैं बैक बटन से कट कर रहा हूँ कुछ नहीं हो रहा है, होम बटन से टच कर रहा हूँ कुछ नहीं हो रहा है, इधर से कट कर रहा हूँ कुछ नहीं हो रहा है। और इसको आप लॉक करके फिर से खोलोगे ना फिर भी कुछ नहीं होने वाला। देखिए मैं इसको ऐसा कर दिया, फिर इसको ओपन करता हूँ, अपना पासवर्ड इंटर करता हूँ और देखो यहाँ पर फिर से ऐसा ही है। तो इसको आप परमानेंट इस तरह से यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड चलिए नेक्स्ट एप्लीकेशन वाली बात कर लेते हो। तो नेक्स्ट एप्लीकेशन का नाम है ओ लॉन्चर। ओ लॉन्चर को मैं यहाँ पर ढूंढ लेता हूँ कि यार ओ लॉन्चर कहाँ पे, देखो यहाँ पे रहा। ओ लॉन्चर पे मैं क्लिक करता हूँ, देखिए फ्रेंड्स मैं इसको बैक करता हूँ, देखिए ओ लॉन्चर पे क्लिक करता हूँ तो यहीं से मैं ओ लॉन्चर के एप्लीकेशन पे चलता हूँ। देखो ओ लॉन्चर एप्लीकेशन मैंने ओपन कर लिया, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
अब वो लॉन्चर एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करोगे, देखो इसको भी अगर होम बटन से टच करोगे ना ये पूरा कट हो जाता है। अब यहाँ पर आपको देखो इसको भी परमानेंट यूज करना सिखाऊंगा आपको। देखो यहाँ पर चार एप्लीकेशन मिल जाता है ना, ऐप लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आप चाहो तो जो एप्लीकेशन ऐड करना चाहो वो एप्लीकेशन ऐड कर सकते हो। कैसे ऐड करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ऐड करने के लिए आपको एप्लीकेशन जहाँ ऐप लिखा है ना इस पर थोड़ी देर टच करना पड़ेगा। टच करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आप जो एप्लीकेशन ऐड करना चाहो वो सर्च कर लो। देखो मैं व्हाट्सअप सर्च करता हूँ, देखिए व्हाट्सअप आ गया, व्हाट्सअप पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए व्हाट्सअप यहाँ पर आ गया, यहीं से मैं एप्लीकेशन को ओपन भी कर सकता हूँ। जैसे वैसा उस एप्लीकेशन में था वैसा इस एप्लीकेशन में है। ऐसे मैं पूरा ऐड कर देता हूँ, चार एप्लीकेशन ऐड कर देता हूँ। आप चाहो तो और एप्लीकेशन ऐड कर सकते हो, वो भी आपको बताऊंगा वीडियो में। तो फ्रेंड देखिए मैंने यहाँ पे चार एप्लीकेशन को ऐड कर दिया। अब इसका कुछ सेटिंग बताता हूँ। सेटिंग करने के लिए पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, नीचे से अगर आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पे आपका सभी एप्लीकेशन देखिए शो हो जाएगा। यहीं से आप किसी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर अगर सर्च करना चाहो तो सर्च करके उस, उस एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। अब इसका देखिए कुछ सेटिंग बताता हूँ। सेटिंग के लिए आपको थोड़ी देर स्क्रीन पर टच करके रखना पड़ेगा। टच करके रखोगे ना तो यहाँ पर एक सेटिंग ओपन हो जाएगा। देखिए मैं फिर से टच करता हूँ, टच करके रखोगे यहाँ पे ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा आपको। देखिए ऐप होम मतलब ऐप्स ऑन home screen का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे देखिए चार है ना, अगर पाँच कर दोगे तो वहाँ पे जो हाँ मैं व्हाट्सअप अभी ऐड किया ना, यहाँ पर देखो यहाँ पर यहाँ पर पाँच एप्लीकेशन ऐड कर सकते हो, छः एप्लीकेशन ऐड कर सकते हो, जितना एप्लीकेशन ऐड करना चाहो उतना ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ऑटो शो ऑन कीबोर्ड, मतलब कि ऑटोमेटिक वहाँ पर कीबोर्ड शो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, इस तरह का आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, इसको आप यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हो कि इसको परमानेंट कैसे यूज करेंगे। तो इसको परमानेंटली यूज करने के लिए आपको यहीं पर ऑप्शन मिल जाता है। देखिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा सेट एज डिफॉल्ट लॉन्चर, इस पर क्लिक कर लीजिए। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। तो आपको देखो home screen ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लीजिए। और वहाँ फ्रेंड्स ये तो बताना भूल गया, अगर सेटिंग में आपको डिफॉल्ट ऐप के नाम से नहीं मिलता है ना तो आपको home screen के नाम से अगर सेटिंग मिलता है तो वो भी आप सर्च कर लेना, दोनों सर्च कर लेना, दोनों में से कोई ना एक आपको मिल जाएगा। सभी एप्ली मतलब सभी smartphone में ये सेटिंग रहता है। अब देखो यहाँ पर आने के बाद आपको देखिए कौन सा एप्लीकेशन था, ओ लॉन्चर। ओ लॉन्चर मैं क्लिक करता हूँ और change home screen पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखो वो वाला अप्लाई हो गया। देखो पहला वाला जो एप्लीकेशन मैंने बताया था वो कट हो गया और ये वाला अप्लाई हो गया। देखो मैं होम बटन से टच कर रहा हूँ, कुछ हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। तो इसको इस तरह से आप परमानेंट यूज कर सकते हो। और फ्रेंड्स अब कुछ लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि भाई अगर जैसे मान लो मुझे ये यूज ही नहीं करना है, मुझे पहले जैसा यूज करना है, जैसे मेरा पहला फ़ोन था ना, पहले मेरा फ़ोन था उस तरह का मैं करना चाहता हूँ, तो उस तरह का करने के लिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन करना पड़ेगा। तो मैं सेटिंग सर्च कर लेता हूँ। देखिए मैं सेटिंग सर्च करता हूँ, देखिए सेटिंग ओपन हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ डिफ़ॉल्ट ऐप ना, मैं वहाँ पर चलता हूँ और इसको डिफ़ॉल्ट करके दिखाता हूँ। डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन, वो सॉरी डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे चलता हूँ और आपको देखिए home screen पर आ जाना है और आपको यहाँ देखिए सिस्टम लॉन्चर का ऑप्शन आपको पहले मिल जाएगा सबसे ऊपर में, इस पर क्लिक कर लीजिए और आपको देखिए इस पर क्लिक करने के बाद ये आपका पहले जैसा हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सभी एप्लीकेशन यहाँ पे शो होने लगा। तो इस तरह से आप इन दोनों एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो परमानेंट। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि यार इस चैनल पर ना आपको इसी से रिलेटेड वीडियोज अभी मिलती हैं, आगे भी मिलती रहेंगी और फ्यूचर में भी मिलेंगी। तो वीडियो के इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और यार Instagram पे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और यूजर नेम है गरीब लौंडा वन, कर लेना भाई। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।